हाय गाइस एवरीवन, ये एम यू का PHD का एंट्रेंस टेस्ट पेपर है Agricultural Microbiology का। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। इसकी आंसर की सीरीज जो है वो ये है, ये है, ये फैकल्टी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेस का है और सेक्शन बी है Agricultural Microbiology। तो AMU के अंदर जो है दो एंट्रेंस टेस्ट पेपर होते हैं, एक तो सेक्शन ए होता है और दूसरा है सेक्शन बी। सेक्शन ए जो है फैकल्टी वाइज रहता है, जो कि कॉमन है, उस फैकल्टी में जितने भी डिपार्टमेंट हैं, डिसिप्लिन है, उसके लिए कॉमन रहेगा section A paper. Section B जो है वो आपका departmental wise oblique discipline wise रहेगा। ओके, तो ये Agricultural Microbiology का PHD का एंट्रेंस टेस्ट पेपर है। काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके स्ट्रेटेजी बनाने के लिए, तैयारी के लिए, किस तरह का पेपर आता है, क्या पैटर्न है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। AMU के अंदर जो सेक्शन ए है और सेक्शन बी है, चालीस चालीस एम सी क्यूज़ आते हैं, यानी फोर्टी क्वेश्चन रहते हैं और टाइम ड्यूरेशन उसमें फोर्टी फाइव मिनट्स दिया जाता है, यानी नाइन्टी मिनट्स दोनों पेपर में मिलते हैं। दोनों अलग अलग टाइम में होते हैं और हो सकता है आने वाले टाइम में दोनों कंबाइन करवा दें, सेक्शन ए और सेक्शन बी, लेकिन आपको जो टाइमिंग ड्यूरेशन रहेगा वो नाइन्टी मिनट्स रहेगा। ईच पेपर का फोर्टी फाइव मिनट्स, फोर्टी क्वेश्चन रहते हैं। और प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए आपको फिफ्टी परसेंट क्वालिफाई करना रहता है। ओके, तब आप प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होते हैं। जो लोग नेट जे आर एफ क्वालिफाइड हैं वो एग्जाम्प्ट रहेंगे नेट वाले टेस्ट के, आ, वो प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए डायरेक्ट एलिजिबल रहेंगे, वो टेस्ट से एग्जाम्प्ट रहेंगे। अगर वो अपने इम्प्रूव करना चाहें, यानी फिफ्टी परसेंट मिलेंगे नेट और जे आर एफ के बेस पे। ओके, अगर इम्प्रूव करना चाहें फिफ्टी परसेंट से ऊपर तो वो टेस्ट दे सकते हैं, उनके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा क्योंकि बेस्ट काउंट होते हैं। अगर वो एट ऑफ एटी में से सत्तर ले आते हैं, सेवेंटी आउट ऑफ एटी, तो ज़्यादा बेनिफिशियल है क्योंकि नेट के बेस पे, जे आर एफ के बेस पे तो फिफ्टी परसेंट मिलेंगे क्योंकि प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हैं ही वो। लेकिन अगर सत्तर परसेंट, सत्तर मार्क्स वहाँ मिल जाते हैं और बीस नंबर का आपका वो रहेगा प्रेजेंटेशन कम इंटरव्यू। ओके, तो फाइनल सिलेक्शन के लिए उनकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ऐसे कैंडिडेट की। तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप दीजिएगा जो नेट और जे आर एफ क्वालिफाइड हैं, और जो नहीं भी हैं तो इतना वो नहीं है क्योंकि फिफ्टी परसेंट ही मिलेंगे, जो क्वालिफ-, क्वालिफाइंग है वो ही लेवल मिलेगा। ओके, प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इनिशियल वीडियोज़ है मेरी, इतना करवा दीजिएगा मोनेटाइज हो जाए, क्योंकि मोनेटाइज के लिए एक हज़ार सब्सक्राइबर की ज़रूरत होती है। तो प्लीज़ एक हज़ार सब्सक्राइबर तो करवाइए प्लीज़, क्योंकि एजुकेशन यूट्यूब वीडियोस में आपको भी मालूम है कोई ख़ास मिलता नहीं है। तो प्लीज़ हेल्प कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल।
Please subscribe कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.